जय हिंद भाइयों, एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं hero की तरफ से आने वाला एक बाइक जो कि है glamour 125 सीसी, जो कि बी एस थ्री इंजन के साथ है। और आज हम इस बाइक का Ownership review करने जा रहे हैं, जिसके owner आज हमारे साथ उपस्थित हैं। हम owner को इस चैनल पे इनवाइट करना चाहेंगे, जो कि है सूरज। आ जाइए चैनल पे। चैनल में आपका स्वागत है। और ये गाड़ी को आपने कब ख़रीदा है?
दो हज़ार सोलह को ख़रीदे हैं ये गाड़ी।
2016 में ख़रीदे हैं।
हाँ।
और गाड़ी अभी तक आपने कितनी चला दी?
अभी पैंतीस हज़ार पाँच सौ के लगभग।
पैंतीस हज़ार पाँच सौ उन्नीस किलोमीटर आपने इस गाड़ी को चला दिया है। और इस बाइक को आपने जब ख़रीदा तो इस कंपनी के साथ आपका एक्सपीरियंस कैसा था?
अच्छा था एक्सपीरियंस।
मतलब डिलीवरी के समय कोई दिक्कत? और जब आप इससे, इस गाड़ी के साथ जब इसको सर्विसिंग में लेके जाते हैं तो आपको कोई तरह का प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है?
नहीं है। नहीं।
और इस बाइक में आपको कितना माइलेज मिल जाता है?
पचास से पचपन तक मिल जाता है सिटी में चलाने से।
सिटी में चलाने से। और हाईवे में चलाते हैं तो साठ मिल जाता है।
साठ मिल जाता है।
और इस बाइक को लेने से पहले आप कौन-कौन सा बाइक देखे थे?
स्प्लेंडर देखे थे।
स्प्लेंडर प्लस।
हाँ।
और
और तो नहीं देखे थे, उसके बाद इसी को देखें तो इसको पसंद आ गया।
और इस बाइक को आपने सेलेक्ट क्यों किया लेने से पहले?
इसका लुकिंग अच्छा था, उसके बाद इसका जो कलर है ना इसका, वो भी अच्छा है।
माइलेज वाइलेज भी बढ़िया था।
हाँ।
और आपको ये जो बाइक है, इस बाइक का ऑन रोड प्राइस कितना लगा था?
पैंसठ हज़ार रुपया।
पैंसठ हज़ार रुपया। और इस गाड़ी को आपने कब लिया था? 2016 में।
हाँ।
मतलब इस गाड़ी को अब छः सात साल होने वाला है। और अभी है तो कंपनी की तरफ से बी एस सिक्स मॉडल आ गया है, जिसका कि प्राइसिंग आपको कंपनी की तरफ से बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया गया है। और इसको आप कितना टॉप स्पीड तक लेके गए हैं?
नब्बे से एक सौ का टॉप स्पीड तक ले गए।
और इसके स्पीडोमीटर में आपको 140 की टॉप स्पीड मिल जाती है, जो कि owner कह रहे हैं कि इसको ये 90 से 100 के स्पीड में चलाते हैं। आपके एज के अकॉर्डिंग तो आप 18 साल के लग नहीं रहे हैं, और आप ये बता रहे हैं कि ये गाड़ी मेरा है।
ये मेरा गाड़ी नहीं है, मेरे पापा का गाड़ी है।
और आपका एज अभी कितना हो रहा है?
पंद्रह हज़ार।
15 इयर्स का आपका एज है।
हाँ।
तो आप इस गाड़ी को रोड पे नहीं ना ले जाते हैं?
नहीं।
आप इसको गांव घर में चलाते हैं या लोकल रोड्स पे चलाते हैं?
हाँ। हाँ।
और इस गाड़ी को आप कभी सर्विसिंग पे लेके गए हैं?
नहीं, मेरे पापा ही ले गए।
तो आपको इस गाड़ी मतलब इस बाइक के साथ मतलब कितना इसका सर्विसिंग कॉस्ट लग जाता है उसका आपको नॉलेज है?
हाँ, एक हज़ार से हो जाता है, एक हज़ार में।
मतलब एक हज़ार रुपया इसका सर्विसिंग कॉस्ट लगता है। और इसका सर्विसिंग आप शोरूम में करवाते हैं कि लोकल मैकेनिक से करवाते हैं?
पहले तो शोरूम में कराते थे, फिर लोकल में कराते हैं।
अभी आप लोकल में कराते हैं।
हाँ।
और आप इस गाड़ी को रात में भी यूज करते होंगे तो इसका लाइट का थ्रो कैसा है रात में?
हाँ। अच्छा नहीं है इसका लाइट का थ्रो।
अच्छा नहीं है लाइट का थ्रो।
नहीं।
और आप इस बाइक को गांव में चलाते हैं ज़्यादातर, तो इस गाड़ी का seating comfort कैसा है?
हाँ हाँ।
गाड़ी का
अच्छा लगता है बैठने में।
कंफर्टेबल है सीट?
हाँ।
और आप इस सीट में कितने लोग कंफर्टेबल बैठ के चलते हैं?
तीन लोग।
तीन लोग।
हाँ, कंफर्टेबल है।
और इस बाइक की अच्छाई तो सब कोई बताता है, और इस बाइक की आप हमारे व्यूअर्स को कुछ बुराई बताइए जो कि आपने फेस किया है।
इसका जो ये
लाइट का थ्रो
लाइट का थ्रो है ना, वो बहुत डीप नहीं गंदा है, डीप नहीं इसका है लाइट।
गंदा है, तो इसमें अगर कंपनी ने जैसे कि अभी जो आपका बी एस सिक्स मॉडल है उसमें आपको एल ई डी लाइट देखने को मिल जाता है, और जो कि ये बी एस थ्री मॉडल है तो इसमें आपको हेलोजन बल्ब मिलता था जो कि आपको थर्टी फाइव वाट का देखने को मिल जाता था। इसलिए कस्टमर इसके लाइट के थ्रो से अनसेटिस्फाई हैं। और, और इस गाड़ी में आपको कोई प्रॉब्लम हुआ है अभी तक?
हाँ, सेल्फ नहीं लेता है इसका।
सेल्फ नहीं लेता है।
नहीं।
और इसका बैटरी में प्रॉब्लम हो सकता है। आपने बैटरी कभी चेंज कराया है गाड़ी का?
कराए हैं चेंज।
और चेंज कराने के बावजूद भी कितना बार आपने इस गाड़ी का बैटरी चेंज कराया है?
हम्म। एक बार।
एक बार।
हम्म।
इतना जल्दी तो बैटरी में प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए। आप देख सकते हैं इसका जब हम लोग सेल्फ ले रहे हैं तो ये स्टार्ट होने में दिक्कत कर रहा है और एक अलग ही तरह का साउंड आ रहा है। और इसके आप मीटर कंसोल में भी देख सकते हैं कि जब हम इसमें सेल्फ लेते हैं तो इसका जो एनालॉग मीटर है वो ऊपर से नीचे तो एक बार आ जाता है। और आप इस गाड़ी को टेन में से कितना रेटिंग देना चाहते हैं?
एट।
एट।
हाँ।
और इसके सर्विस को?
सर्विस को तो देना चाहते हैं हम सेवन।
सेवन।
हम्म।
क्योंकि इनके कस्टमर जो हैं, इनके जो ऑनर हैं, ये इनका सर्विस अभी तो लोकल मैकेनिक से कराते हैं, और जब ये इसका सर्विसिंग सर्विस सेंटर में कराते थे उस टाइप का, उस टाइम का ये अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहे हैं आप लोगों के साथ।
और आज की वीडियो में बस इतना ही था। अगर आपने यहाँ तक वीडियो को देख लिया है तो वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें और इस चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.